जो है पूर्ण तरीके से लोग मन बना चुके हैं और जो है वोट की बात कहूं तो प्रधानवंत्री जी ने जो कार किये हैं यह किसी से चिपा नहीं है जो हमने अपने मैनिफेस्टों में प्रॉमिस किया जो वादे हमने किये हमने जंता के बीच में जा करके उनको पूरा किया और समय अंतराल से पहले पूरा किया बहुत लोग कहते हैं कि जो है चुनाओ खतम होने तक काफी चीज़े करें पर हम लोगों ने शुरुआती ही दौर में जै लगातार फिल्ड में रहता है जहां तक आप बोल रहे हैं समाजवादी पार्टी की बात और पीडी अलायंस और इंडी अलायंस जो भी है इनके बड़े नेताओं ने यह तै किया है अब क्योंकि उनको पता है कि वह मोदी जी से उनको कहीं ना कहीं बहुत जादा कहीं ना क जबकि मैं तो यह कहूंगी कि आदरनी नीता जी यानि मलायम सिंग जी जो मेरे ससुर भी है उनकी वज़े से जो है बहुत सारी सीट्स सेफ मानी गई क्योंकि उन्होंने अपने दम पे और अपने पीपल्स कनेक्ट की वज़े से उस पे मेहनत करके उन सीट्स को बड़ा लाइन्स वाले लोग यह लोग अब यह तै कर चुके हैं कि मोदी जी को हमें अगर जो है हराना है या हमें जो है इस तरह से करना है कि जो है कहीं उनके मुकाबला हम कर सके तो हमारी सीनियर लीडर्शिप को उतरना पड़ेगा उस तहत जो है इन्होंने भी अपना मांकन पर और दूसरी बात है कभी Change करना कभी PARTI टिकेट बदल रही है कभी फिर दे रही है कभी कुछ कर रही है तो यह सब बहुत सारी चीज़ें जिसन पर मुझंटा है की जाने की आविशकता नहीं है और जनता बहुत Smart है बहुत सजग है और वोटर हमारा बहुत समझदार है उसको पता है कि प्रधान मंतरी जी ने बहुत काम किया है उज्वला से ले करके इजद घर से ले करके लगपती दीदी योजना से ले करके और 370 हटाने से ले करके 500 साल का जो वेट लॉंग वेट था राम मंदिर को स्थापित करके हमारे प्रभू को स्थापित कर दिया हमारे यहां कल्चरल और रिलिजिस टूरिजम को बढ़ावा दे दिया कितने सारे मंदिरों में और पूरे सिर्फ उत्तर प्रदेश की बात नहीं करो पूरे देश भर के मंदिरों में आप यह देखे कितना बड़ा काम किया है तो जो है प्रधानमंत्री जी की कतनी करनी में कोई जो है वो नहीं है अलग बात नहीं है और प्रधानमंत्री जी निश्चित रूप से तीसरी बार प्रधानमंत्री वनेंगे कोई भी मैदान में उतर आए जो है मुझे पता है भारतिय जंता पार्टी बनाने जा रही है